देखिए ये पेशेंट है हमारी 30 साल की ग्रहणी है इनको कुछ साल से सांस फूलती थी चलने फिरने पे और दिल की धाकन तेज हो जाती थी ये अपने रोज मर्रा के काम भी नहीं कर पा रही थी तो जांचों में इनको पता चला कि इनको दिल में छेद है और इनको बताया ग जाएगा इसमें कई लाग का खर्चा आता है और यह ऑपरेशन आगरा में होता भी नहीं है फिर यह मेरे संपर्क में आई किसी तरीके से तो इनको देखा हमने फिर हमने प्लाइन किया कि इसको हम ओपन हार्ट सरजरी के बिना नई टेकनिक आई है डिवाइस क्लोजर बोलत है जिसमें ना तो कोई बेहोशी की आवशकता पड़ती है ना कोई पेशेंट का कोई दिल खोल के या कोई चीरा फाड़ी की भी आवशकता नहीं होती तो यह हमने कल किया है और सक्सेस्फुल हो गया है उनका छेद बंद पेशेंट एकदम स्वस्थ है खाप ही रहें और कल छुटी के लिए तयार भी है और यह अपने आप में आगरा का पहला ऐसा ऑपरेशन है जिसमें डिवाइस के दुवारा दिल का छेद बंद किया गया बिना ऑपरेशन और बिना बेहोशी के और इसका खर्चा भी एक तहाई के आसपास है जो कि दिल्ली में खर्चा आता है उसके मुकाबले तो यह हम खुशी है हमें इस बात की कि आगरा में एक नए तरीके की टेक्नीक शुडू हुई है जो की पहले नहीं थी और जो दिल के छेद वाले मरीज है जो अफोर्ट नहीं कर सकते दिली नहीं जा सकते उनको एक नई टेक्नीक आई है जिससे उनको